आज की ये कहानी है मेघालय के मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर conrad sangma की। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए। ये आप देखिए इनकी पत्नी है, इनकी बेटी है, और आप देखिए इनकी माँ है और ये है और इनकी पत्नी आपको दिखाई दे रही हैं। एक बार आप लोग मेघालय को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये आपको मेघालय देखने को मिलेगा। शिलांग इसकी राजधानी है, इसकी सीमा आप देखिए असम से लगती है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी बांग्लादेश से लगती है। और इसे राज्य बनाने की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि 21 जनवरी 1972 में राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें हैं। इसका अगर हम लोग क्षेत्रफल देखें तो 22,429 वर्ग किलोमीटर में आपका मेघालय फैला हुआ है। अगर हम लोग conrad sangma के जन्म की बात करें तो 27 जनवरी 1978 को मेघालय के पश्चिमी गारो हिल्स जिले के तुरा इलाके में इनका जन्म हुआ था। conrad sangma ने अपनी शुरुआती शिक्षा दिल्ली के सेंट कोलंबस स्कूल से की है और इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए वो विदेश चले गए और उन्होंने ब्रिटेन की लंदन यूनिवर्सिटी और अमेरिका की पेन पेनसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी से उच्च शिक्षा ग्रहण की और उन्होंने एंटरप्रेन्योरियल मैनेजमेंट में बीबीए और फाइनेंस में एमबीए की पढ़ाई की। यानी आप लोग कह सकते हैं कि काफी पढ़े लिखे हैं आपके मुख्यमंत्री। conrad sangma मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष रह चुके पी ए संगमा के सबसे छोटे बेटे हैं। पी ए संगमा कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे हैं और बाद में वे कांग्रेस से अलग होकर नवगठित राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में चले गए थे। और अगर हम लोग कांग्रेस की बात करें तो एक पुराना राजनीतिक दल है। आप देखते हैं 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हो गई थी। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे और इसके आप देखिए पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी। अगर हम लोग कॉन-, conrad sangma की माता की बात करें तो सुरादिनी संगमा इनकी मां का नाम है। कॉनराड ने मेहताब संगमा से विवाह किया हुआ है, शादी की हुई है, इनकी पत्नी है। कॉनराड की बहन अगाथा संगमा भी लोकसभा सांसद रह चुकी हैं। अगाथा 2009 में मनमोहन सिंह के मंत्रिमंडल की सबसे युवा मंत्री भी बनी थी। कॉनराड के बड़े भाई जेम्स संगमा भी राजनीति में हैं और वे मेघालय विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे हैं। और अगर हम लोग इनके वास्तविक नाम की बात करें, असली नाम देखें, रियल नाम conrad kongkal sangma इनका पूरा नाम है। इनकी पत्नी का नाम मेहताब अजीतोक संगमा है। इनकी बेटी का नाम अमारा है।
और इनकी राजनीतिक यात्रा अगर हम लोग देखें, पॉलिटिकल सफर, तो शिक्षा पूरी करने के बाद कॉनराड संगमा ने सन ने नब्बे के दशक के आखिरी वर्षों में राजनीति के क्षेत्र में उतरे थे और शुरुआत उन्होंने अपने पिता पी ए संगमा के चुनाव अभियान के कैंपेन में मैनेजर के रूप में कमान संभालने के साथ की थी। पी ए संगमा उस समय कांग्रेस से अलग हो चुके थे और धड़े जो शरद पवार की अगुवाई वाले नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीसीपी के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ रहे थे। पी ए संगमा को उस चुनाव में जीत भी मिली थी। कॉनराड संगमा पहली बार 2008 में पहली बार राज्य विधानसभा का चुनाव लड़े और जीते भी थे। और अगर आप देखिए विधायक का चुनाव आपको लड़ना है ना विधानसभा का, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे और उस चुनाव में कॉनराड संगमा के भाई जेम्स भी जीते थे। और आप देखते हैं कि इसके बाद उन्होंने एनसीपी की सरकार बनने पर उसमें कई महत्वपूर्ण विभाग जैसे वित्त मंत्रालय, बिजली, पर्यटन, दूरसंचार मंत्री के रूप में सिर्फ 10 दिन के कार्यकाल के भीतर ही उन्होंने अपना पहला सालाना बजट भी पेश किया था। इसके बाद 2009 से 2013 तक वे मेघालय विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे। 2016 में अपने पिता पीए संगमा के निधन के बाद खाली हुई तुरा लोकसभा उपचुनाव में वे इस सीट से खड़े हुए और तत्कालीन मुख्यमंत्री मुकुल संगमा की पत्नी दिक्कांची डी सेरा को एक दशमलव बानवे लाख वोटों के भारी अंतर से हराया था इन्होंने। और कॉनराड संगमा को तीन लाख उनतीस हजार चार सौ संतानवे वोट मिले थे, जबकि श्रीमती सिरा को एक लाख सैंतीस हजार दो सौ पचासी वोट मिले थे। और अगर आपको लोकसभा का चुनाव लड़ना है तब भी आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की यहाँ भी कोई सीमा नहीं रखी गई और इनका चुनाव भी डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा ही होता है, लोकसभा सदस्य का भी। मेघालय विधानसभा चुनाव 2018 में किसी भी दल को पूर्ण बहुमत न मिल सका और उनसठ में से 21 सीटें जीतकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनी थी। इसके बाद संगमा की नेशनल पीपुल्स पार्टी ने 19 सीटें जीती थी। भारतीय जनता पार्टी के दो, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी के छह, पीपुल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट के चार, hill state people's democratic party के दो और एक निर्दलीय विधायक के समर्थन के कारण मेघालय के राज्यपाल गंगा प्रसाद ने संगमा के दल को सरकार बनाने का निमंत्रण दिया था। और इसके पश्चात आप देखिए 6 मार्च 2018 को उन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई थी। फिर उसके बाद आप देखिए कि फिर से चुनाव हुए यहाँ और 7 मार्च 2023 को दूसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है। कहाँ? मेघालय के मुख्यमंत्री के रूप में।
तो ये शॉर्ट कहानी कह सकते हैं, शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं, एक सामान्य जानकारी कह सकते हैं conrad sangma की है, जो मेघालय के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं। आगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसके लिए अच्छी बात है कि आजकल आपके पास सोशल मीडिया है, डिजिटल इंडिया की बात होती रहती है, स्मार्टफोन भी है, उससे सभी के बारे में जानकारी पता करते रहते हैं आप लोग, ठीक है। ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, किसी और के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो उसका नाम आप लोग नीचे बता सकते हैं।